नमस्ते, मैं अभिनव स्वागत करता हूं आपका। इस वीडियो में बात करने वाला हूं और मुझे काफ़ी रीडर्स ने इस पे वीडियो बनाने के लिए बोला है, तो मैं अपना थोड़ा सा एक पर्सपेक्टिव शेयर करना चाहता हूं Twin Flames पे कि Twin Flames बेसिकली क्या कॉन्सेप्ट है, क्या ये रियल में होते हैं या एक कोई एक Illusion है। और सबसे बड़ी चीज़ मैं जो बोलना चाहता हूँ, जो कुछ लोगों को शायद पसंद नहीं आए, कि इसको एक ego trap मत बनाएं, ठीक है। Because मैं कई लोगों को देखता हूँ वो इसको एक ego trap बना लेते हैं, ठीक है, Twin Flames को। और कई लोग इस तरह से मार्केट भी करते हैं Twin Flames को, ठीक है। तो आ, मैं सिर्फ अपना पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ, मैं ये क्लेम नहीं कर रहा हूँ कि मुझे सब पता है। आपको जो सही लगे आप उसको लीजिए, ठीक है। आ, आपको ज़रूरी नहीं है कि मेरे से अग्री होने की ज़रूरत है, because कुछ चीज़ें मैं बोल रहा हूँ वो मे बी आप उससे अग्री ना भी हों, तो that is also perfectly fine, right. So basically Twin Flames का जो कॉन्सेप्ट है, मैं इससे परिचित तब हुआ जब मैंने लॉज ऑफ स्पिरिट वर्ल्ड पढ़ी। Laws of the laws of the spirit world book जो है, बहुत ही बहुत ही ब्रिलियंट बुक है, लाइफ चेंजिंग बुक है। इस पर मैंने चार पार्ट सीरीज़ भी बनाया है। इस वीडियो के इस इस बुक के सारे लर्निंग्स पे मैंने चार पार्ट सीरीज़ बनाया है यूट्यूब पे ही, मेरे चैनल पे, तो वो भी आप देख सकते हैं। और अगर आप ये बुक पढ़ सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है, ये बुक पढ़ सकते हैं, laws of the spirit world. तो उसमें ये चीज़ का उल्लेख था, मेंशन था Twin Souls, ठीक है, Twin Souls. तो देखिए, सबसे पहले जैसे जब तक हम ईगो डोमिनेटेड Reality में है, जब तक हमारे हम ईगो हमारे लिए आ, हमारे अस्तित्व में है, आ, हम ड्यूअलिटी में हैं, जब तक हम ड्यूअलिटी से बाहर नहीं निकले, हम ड्यूअलिटी में हैं, तब तक twin flames, twin souls, karma, reincarnation, ये सब वैलिड है, ठीक है। जब हम इससे बाहर निकल जाएंगे तो ये सब कुछ वैलिड नहीं रहते, ठीक है। तो मैं दोनों पर्सपेक्टिव शेयर करूंगा। तो जब तक हम इस ड्यूअलिटी में हैं तब तक एक एक प्योर अवेयरनेस के अलग अलग मैनिफेस्टेशन, जो अलग अलग सोल्स हैं, वो souls basically twin souls twin souls या Twin Flames क्या होते हैं कि एक पर्टिकुलर सोल दो पार्ट में स्प्लिट हो जाता है। दो पार्ट में स्प्लिट होके एक सोल जो है वो हायर डायमेंशंस में रहता है। There are multiple dimensions, ठीक है। Earth is just one dimension, there वैसे ही बहुत सारे डायमेंशंस हैं, बहुत सारे यूनिवर्सेस हैं जहाँ पे काम चल रहा है, ठीक है। सोल्स अपने लेसन सीख रहे हैं। तो अर्थ सिर्फ एक प्लेन है जिसपे हम हैं, हमने चूज़ किया है इस प्लेन को। तो एक सोल हायर डायमेंशंस में रहता है और एक सोल लोअर डायमेंशन में आके काम करता है अपने जो भी लर्निंग्स है। अर्थ अगेन इसमें बहुत डीप में नहीं जा पाऊंगा because वो फिर एक नया एक इशू हो जाएगा, मतलब वो लंबा हो जाएगा। बट अर्थ बहुत नेगेटिव प्लेस है और इसमें ही आप सबसे ज़्यादा लेसन सीखते हो। ये एक बहुत एक थोड़ा डिफ़िकल्ट स्कूल है जो हमने चूज़ किया है because हम ज़्यादा जल्दी ग्रो करना चाहते हैं।
ठीक है। तो उसका, उसमें रिस्क ये रहता है कि जब मैं अर्थ पे काम करना स्टार्ट करता हूँ तो I can become evil, right. मैं काम तो अच्छा करने आया था लेकिन मैं बुरे लोगों की संगत से जुड़ गया और मैं और नीचे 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 जा सकता हूँ। तो एक्चुअली जो हायर डायमेंशन में जो सोल का एक फ्रेगमेंट, एक पार्ट है जो रुकता है, वो बेसिकली एक सेफ्टी वॉल्व की तरह काम करता है कि जो नीचे वाले जो भी सोल है उसको कंटिन्यूसली गाइड करते रहता है, सपोर्ट करते रहता है, ताकि वो अपना काम बराबर से करे और, और नीचे नहीं चले जाए, ठीक है। Because earth, earth is a high risk high return place, जहाँ पे आपको लाइफ के चैलेंजेस मिलेंगे तो आप ग्रो करने का एबिलिटी है आपको, एट द सेम टाइम आप में नीचे जाने की एबिलिटी भी है, ठीक है। जैसे रॉकेट सिंह में वो बोलते हैं ना, तुम में ऊपर जाने की भी एबिलिटी है, नीचे जाने की भी एबिलिटी है, जो चीज़ आप आगे ले जाओगे वैसे लाइफ जी जाओगे वैसा, राइट। सो तो बेसिकली ये जो अलग सोल स्प्लिट होके अलग अलग डायमेंशंस में काम करती है और कंटिन्यूसली प्यूरिफाई होती रहती है। Many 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 births are taken. Births लेने का पर्पस क्या है? हम ये तो सब बर्थ्स लेते हैं अपने आप को प्यूरिफाई करने का, तो बहुत सारे बर्थ्स लेके प्यूरिफाई होते रहती है। At one point they come together, right, at one in one life time they come together. और वो एक्चुअली उसका भी एक पर्पस है। सोल कॉन्ट्रैक्ट जो रहता है उसमें वो भी प्रीडेस्टिन्ड रहता है that they will come together for some specific purpose, जहां उनको एक पर्टिकुलर या तो हीलिंग चाहिए या together they will do spiritual work, joining together they will do spiritual work, वो उनके हीलिंग के लिए, वो उनकी ग्रोथ के लिए रिक्वायर्ड है। तो उस टाइम पे, उस लाइफ टाइम में वो साथ में आती है, ठीक है। तो वो ये पर्पस रहता है। और इसको, इसमें ऐसा नहीं कि, कि एक ही लाइफ टाइम में वो आगे आगे और फिर मतलब एनलाइटन ख़त्म, नहीं, बहुत बहुत लाइफ टाइम्स में भी twin souls can come together, reincarnate together, ठीक है। वो depending upon what is the soul's development required, what is the soul's development needs, आत्मा का उन्नति का क्या रिक्वायरमेंट है, उस बेसिस पे these are predestined contracts, ठीक है। और उस बेसिस पे Twin Souls आती हैं, राइट। सो अभी Twin Souls, Twin Flames का क्या साइंस है, ये सब पे तो बहुत सारे वीडियोस हैं इंटरनेट पे भरे पड़े हैं। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो ऑलरेडी आपने वो सब वीडियोस भी देखे होंगे, तो मैं ज़्यादा उसमें नहीं जाऊंगा, क्योंकि मैं किसी और चीज़ पे बात करना चाहता हूँ। बट स्टिल मैं ये बोलूँगा कि ट्विन सोल एक मिरर की तरह होती है। ट्विन सोल का भी ट्विन सोल का पर्पस क्या होता है, आपको एक अलग लेवल ऑफ ग्रोथ पे लेके जाना। तो आप जहाँ पे हो वहाँ ट्विन फ्लेम एक मिरर की तरह आपको आपके अनहील्ड एस्पेक्ट्स दिखाती है, ठीक है। कई चीज़ें ऐसी जो आपके अंदर थी, अब वो ट्विन सोल ऐसी ऐसी चीज़ें कर सकती है जो आपके अंदर की, अंदर की वो सारी जो चीज़ें आपके अंदर दबी थी, जो एनर्जी आपके अंदर दबी थी, आपका कर्मा जो दबा था वो बाहर ऊपर आता है। अगेन फिर वो आपका फ्री विल है कि आप उसको क्लियर करते हो, क्या करते हो, अपने को हील करते हो कि नहीं हील करते हो, वो आपकी चॉइस है, फ्री विल है। लेकिन वो जो ट्विन मिरर, ट्विन सोल एक मिरर की तरह आपको, आपको आईना दिखाती है, ठीक है। आप क्या हो, आप, आप कहाँ पे हो, आप कितने पानी में हो, और आपको आपके अंदर क्या-क्या है जो वो बाहर निकाल के लेके आती है। तो ट्विन फ्लेम जर्नी इतनी ईजी नहीं होती। अ, फिर एक और ये है कि ट्विन फ्लेम का एक साइन है कि दो सोल्स साथ में आके स्पिरिचुअल वर्क करते हैं। लाइक दो सोल्स हस्बैंड वाइफ साथ में कोई स्पिरिचुअल वर्क कर रहे हैं, कोई अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है, तो वो एक और, एक और again, so there are many many paths. तो ऐसा नहीं है कि ट्विंस, ट्विन, Twin Flames अगर कोई है तो वो इसी एक ही तरह से वो रहेंगे, वैसा नहीं। वो उनका जो भी हीलिंग रिक्वायर्ड होती है, जो भी लर्निंग रिक्वायर्ड होती है, तो twin souls, twin soul is one way of doing that learning, right. किसी एक लाइफ में ऐसा नहीं कि ट्विन सोल मेरे लाइफ में नहीं है तो मेरे लाइफ में कोई लर्निंग नहीं होगी, स्पिरिचुअल लर्निंग नहीं होगी, ऐसा नहीं है। हर एक की लाइफ में ज़रूरी नहीं कि ट्विन सोल, ट्विन सोल्स के थ्रू ही लर्निंग हो, वो सोल की रिक्वायरमेंट के हिसाब से ट्विन फ्लेम उसकी लाइफ में आती है, ठीक है। अच्छा, अभी इसमें एक ये भी रहता है कि वो ट्विन फ्लेम जो रहता है वो, अ, स्पिरिचुअली ज़्यादा एडवांस्ड, एक, एक जन स्पिरिचुअली ज़्यादा एडवांस रहता है, दूसरा जन स्पिरिचुअली थोड़ा कम एडवांस रहता है। तो इट इज़ लाइक एक आगे हमेशा बढ़ता है, दूसरा उसके पीछे पीछे आगे चलता है, तो वैसा भी एक, एक वे रहता है। तो बहुत बहुत साइंस हैं, पोलर ऑपोजिट चाइल्डहुड्स, ठीक है। एक के चाइल्डहुड में बहुत अच्छा चाइल्डहुड निकला, एक के चाइल्डहुड में इनसिक्योरिटी, प्रॉब्लम्स, वो सब देखी, पोलर ऑपोजिट चाइल्डहुड्स, ठीक है। बट Twin Flames का कैसा रहता है कि आपको एक उनको देखते ही एक कनेक्ट फील होता है, मतलब कि उनको देखते ही आपको फील होता है कि मतलब मैं तो जानता हूँ इसको, I know that this person, and हम बहुत पहले से कनेक्टेड हैं, हम एक दूसरे को जानते हैं, we know each other very well, right. So बहुत इंटेंस रिलेशनशिप हो सकता है, सेपरेशन हो सकता है, पेन हो सकता है रिलेशनशिप में, वो सब ग्रोथ के लिए होता है, राइट। बट अब यहाँ पे मेरा पॉइंट आता है जो मैं बोलना चाहता हूँ। ट्विन फ्लेम से तो बहुत भर भर के वीडियोस पड़े हैं, बट जो चीज़ मैंने देखी है मैं उसे बताना चाहता हूँ कि क्या होता है, कई लोग Twin Flames जो है उस कॉन्सेप्ट में बहुत अटक जाते हैं, ठीक है, Twin Flames के कॉन्सेप्ट में, और, और अटकाने वाले भी लोग रहते हैं, ठीक है, जो इससे बहुत अच्छा पैसा कमाते हैं, ठीक है। तो मैं सिर्फ अपना व्यू बोल रहा हूँ, मैं किसी को बुरा नहीं बोल रहा हूँ, पर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है Twin Flames क्या एक Illusion है या Reality है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि अगर आप हायर पर्सपेक्टिव से देखोगे ना, हायर पर्सपेक्टिव से देखोगे मतलब क्या कि there is only one pure awareness, जिसको, अ, सिखिज्म में, मैं इस पर भी अलग से वीडियो बनाऊंगा, एक ओमकार, ठीक है, एक ओंकार, हाँ, there is only one, there is only one God and that is manifesting as various souls. हम लोग उसी भगवान की सब एक जीरोक्स कॉपी है, ठीक है। तो कोई मतलब कोई हम कोई अलग नहीं है, वो ही प्योर अवेयरनेस के समुद्र में we are just floating, we are just that pure awareness which is just reflecting as अलग अलग लोग। तो एक्चुअली अगर हायर अवेयरनेस, अगर आप उस हायर पर्सपेक्टिव से देखोगे तो अगर एक ही हायर अवेयरनेस है जो सब लोगों में मटेरियलाइज हो रही है, जो मेरे में भी है, जो आप में भी है, तो एक्चुअली अगर आप फिर उस एंगल से देखोगे तो ट्विन फ्लेम का तो कोई अस्तित्व ही नहीं है। In that case twin flame is an illusion. That means that me and you who are watch, who, who is watching this video, we both are twin flames, right? और मी और एंड जो मैं सड़क पे चल रहा हूँ तो जो कुत्ता है, जिसको जो कुत्ता है कोई सड़क पे चल रहा है, वो भी एक मेरा ट्विन फ्लेम है, बिकॉज एक ही हम उसी प्योर अवेयरनेस के सिर्फ रिप्रेजेंटेशन है। तो हायर पर्सपेक्टिव से देखोगे तो एक्चुअली ट्विन फ्लेम का कोई लॉजिक ही नहीं है, ठीक है। Twin flame is an illusion from that higher perspective, लेकिन हम तो अभी उस हायर पर्सपेक्टिव में पहुँचे नहीं, हम तो अभी भी ईगो में रूल्ड है, ठीक है। हमारे लिए ईगो अप्लाई, जब तक हम ईगो में हैं तब तक कर्मा आप पे अप्लाई करेगा। आप किसी को दुख दोगे तो आप पे वापस बाउंस बैक आएगा। रीइंकार्नेशन, सोल्स, बार बार बर्थ लोगे अपने को प्यूरिफाई करने में के लिए। Twin flames, again twin flames, ये सब चीज़ें वैलिड है जब तक ईगो में है, ठीक है। तो दो नज़रिए हैं एक चीज़ को देखने के लिए। हायर लेवल पे वो एक Illusion है, लेकिन लोअर लेवल पे एक जो हम ईगो के लेवल पे जो हम अभी हैं, इस लेवल पे Twin Flames एक Reality है। लेकिन इंपॉर्टेंट थिंग is कि Twin Flames को अपने ईगो का पार्ट मत बनने दो। अपने ईगो का पार्ट मतलब अगेन ईगो वो ईगो नहीं, अहंकार वो नहीं, ईगो मतलब आप दूसरे से अपने को हम अलग समझते हैं ना, यहीं पे तो हम बेसिकली भगवान से नहीं मिल पा रहे हैं, because हम क्या सोचते हैं मैं अलग हूँ, ये अलग है, ये अलग है, ठीक है। तो अल्टीमेट जर्नी यही है ना कि जब हम हमारे अंदर इतना प्यार उमड़ जाए, जैसे जो जीसस या बुद्धा या कृष्णा, कि हम उस लेवल पे आ गए जब हम सबको अपना ही रूप देखें, तो वो लेवल पे अपने को जाना है। तो ये ना अगर आप Twin Flames बहुत ज़्यादा घुस घुस जाओगे कि एक पर्टिकुलर पर्सन है, वो मेरा ट्विन फ्लेम है, वो मेरे लाइफ में, अभी क्या होता है, अब इसमें क्या होता है कि जो रिलेशनशिप्स में है जो लोग, वो इस सब चीज़ में बहुत अटक जाते हैं, because जैसे आप पर्टिकुलर रिलेशनशिप में प्रॉब्लम है, ठीक है, किसी ने बोल दिया वो आपका ट्विन फ्लेम था, ठीक है, तो एक तो ये है कि अभी मेरे को उस ट्विन फ्लेम को वापस पाना है, ठीक है, तो उसके लिए मैं काफ़ी कुछ मतलब देर से कि आप ये मेडिटेशन कर लोगे तो आपका ट्विन फ्लेम आपको मिल जाएगा। तो मेरा एक्चुअली इसमें ये बोलना है कि देखिए आपको ना ये एक ego trap बन जाता है, ये एक और ego trap हो जाता है जो आपको इसी Reality में रखेगा, आपको आगे बढ़ने नहीं देगा। देखो सबसे बड़ी चीज़, ट्विन फ्लेम हर एक के लाइफ में नहीं आता है। Twin flame don't expect that आपको स्पिरिचुअल ग्रोथ तभी होगी जब आपकी लाइफ में ट्विन फ्लेम आएगा, नहीं, ज़रूरी नहीं कि ट्विन फ्लेम के आने पे ही स्पिरिचुअल ग्रोथ होगी। आपकी सोल की क्या रिक्वायरमेंट है इस लाइफ में, उस हिसाब से आपको अपने, आपको अपना पर्सन्स मिलेंगे, लोग मिलेंगे, वो सब आपको ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस देंगे जो आपको आपको लेके जाएंगे, ठीक है। तो don't expect and don't try to manifest कि मैं ऐसा मेडिटेशन करूंगा तो मुझे ट्विन फ्लेम मेरे लाइफ में आ जाएगा। You know, कई आप इंटरनेट पे देखो भर भर के ये सब वीडियोस कि आप ये meditation, twin flame meditation, twin flame. अरे मेरा पॉइंट ये है, मेरा पॉइंट क्लियर है, आप अपने आप पे काम करो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने अंदर काम करो विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन। जब आपकी, और अपनी अवेयरनेस लेवल को हाई रेज करो, जब आपका एक टाइम आएगा कि जब ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ में आपको वो एक्सपीरियंस देने के लिए आना होगा, वो टाइम पे ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ में आएगा। अगर आपको ट्विन फ्लेम की इस लाइफ में आपको रिक्वायरमेंट नहीं होगी तो ट्विन फ्लेम नहीं आएगा। लेकिन आप क्या है, सब कुछ वो ट्विन फ्लेम को प्राप्त करने, उसको मैनिफेस्ट करने या लॉ ऑफ अट्रैक्शन, लोग लॉ ऑफ अट्रैक्शन करते हैं कि मेरे को ट्विन फ्लेम चाहिए, मेरे को ट्विन फ्लेम चाहिए, ये सब मेरे हिसाब से बेवकूफ़ी है, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ अपने आप पे काम करते रहना है। और आपका देखो अल्टीमेट गोल हमारा क्या है, हमारा अल्टीमेट So again let me clarify, मेरा अल्टीमेट गोल, मैं सिर्फ अपनी बात करता हूँ, मेरा अल्टीमेट गोल है कि मेरे को जो मैं भगवान से दूर जा चुका हूँ इतने लाइफ टाइम्स में, इतने लाइफ टाइम्स में मैंने अपने फ्री विल से मैंने अपने भगवान, अपने से भगवान को दूर करके रखा है, जिसकी वजह से मैं whatever problems I am facing in life after life time, मुझे अब मेरे को लाइफ में भगवान तक जाना है। तो मेरे को मेरा काम करना है कि मुझे भगवान तक, उसके लिए मैं अपना स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करूँगा, उसके लिए मैं अपना फॉरगिवनेस प्रैक्टिस करूँगा, सब करूँगा विद दैट गोल। तो अपना गोल बहुत क्लियर रखो कि गॉड, गॉड बोलो, ब्राह्मण बोलो, हायर इंटेलिजेंस, डिवाइन, जो आप बोलो, आपका वर्ड आप चूज़ करो, बीइंग बोलो, मेरा गोल वो है, मेरा गोल ट्विन फ्लेम नहीं है, राइट। अभी just, just I am telling you my example, my example, जब मैं, मुझे ट्विन फ्लेम का पता चलने लगा, अच्छा ट्विन, ट्विन फ्लेम होता है, ट्विन सोल होता है, तो अपने अंदर एक नेचुरल क्यूरियोसिटी होती है कि मैं और मेरी वाइफ भी ट्विन फ्लेम है कि नहीं। तो देर वाज सेवरल साइंस जो हमको लगा कि अरे ये तो एकदम सेम सेम हमारे इस पे बै-, बैठ रहे हैं, मतलब एकदम सेम, सेम हो रहे हैं। सो मैं काफ़ी, you know, you do lot of things like dowsing, divination and all, which pointed out that yes it's a twin flame. But then, then this realization struck me is that okay, अगर ट्विन फ्लेम भी है तो क्या, राइट, राइट, ट्विन फ्लेम भी है तो कोई, it's not a badge of honour that you know someone is your twin flame and you both are, uh, a twin flame, ये कोई एक बैज नहीं है। मेरे को करना है फोकस मेरी खुद की ग्रोथ पे। Who cares that me and my wife are twin flame और नॉट। और आप जैसे आप और आपका बॉयफ्रेंड या हुएवर, तो आप रादर देन थिंकिंग कि वो मेरा ट्विन फ्लेम है या मेरा ट्विन फ्लेम मेरे दूर चला गया, इसकी वजह से बहुत पेन हो रहा है मेरे लाइफ में, मुझे ट्विन फ्लेम को वापस बुलाना है या मेरे मेरे को ट्विन फ्लेम को अट्रैक्ट करना है अपने लाइफ में, उन सब चक्रों में मत पड़ो, आप अपने पे काम करो, बिकॉज अल्टीमेटली आपको अपनी ग्रोथ करनी है। और ट्विन फ्लेम भी आके बेसिकली क्या करता है, आपकी अपनी ग्रोथ करके फिर वो निकलता है, ठीक है। और अगर आप शायद नहीं होगा तो बार बार वापस आएगा ताकि आपकी ग्रोथ हो। तो अपने पे, अपने पे काम करो। एक और चीज़, ट्विन फ्लेम लोग सोचते हैं ट्विन फ्लेम मुझे मिल जाएगा तो मैं कंप्लीट हो जाऊंगा लाइफ में, मतलब जब तक मेरे को ट्विन फ्लेम नहीं मिलेगा मैं कंप्लीट नहीं हूँ। <laughs> तो मेरा, तो मेरा सिर्फ इसमें जस्ट ये कहना है कि अगेन आप कंप्लीट हो, मैं भी कंप्लीट हूँ, हम सब कंप्लीट हैं। सिर्फ वो इग्नोरेंस जो हमारा, अ, पैकेजिंग पूरा, अ, हमारा wrapped, we are wrapped in ignorance, और हमारे मेंटल टेंडेंसी से उसी से हमको लगता है कि हमारे में प्रॉब्लम है, हम कंप्लीट नहीं हैं और कोई और आके हमको कंप्लीट करेगा, कोई ट्विन फ्लेम या कोई गुरु आके हमको बताएगा कि हमको कैसे कंप्लीट होना है। गुरु भी अपने अंदर है, अपना ट्विन फ्लेम भी अपने अंदर ही है, सब नॉलेज अपने अंदर ही है। सब जब समय के साथ जब जैसा ज़रूरत रहता है, आपको सिर्फ ट्रस्ट और फेथ रखना है अपने, अपने पे और भगवान पे। अपने आप वो नॉलेज, अपने आप वो ट्विन फ्लेम अपने आपके लाइफ में आता है, अपने आप वो गुरु आपके लाइफ में आता है। बट अगेन आप जब बाहर की तरफ देखते हो, मैं फ्यूचर की तरफ देखता हूँ कि मेरे लाइफ में ट्विन, तो बेसिकली क्या मैं अपने माइंड में चले जाता हूँ, मैं इस प्रेजेंट मोमेंट से निकल के मेरे माइंड, अ, माइंड में चले जाता हूँ, ठीक है। तो हमको क्या, हमको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रेजेंट मोमेंट में रहना है, माइंडफुल रहना है, अपना वाइब्रेशन हाई रखना है। वो अपना वाइब्रेशन जैसा, वही तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन हो गया कि जैसा आपका वाइब्रेशन हाई रहेगा, ऑटोमेटिकली जो आपके हाईएस्ट गुड में है वो आपकी लाइफ में आ जाएगा।
देन अपने ईगो का पार्ट नहीं बनाइए, ठीक है, अपना इनर वर्क करते रहिए। और एक और चीज़ मैं बोलूँगा कि आप जब, जब आप अपना ट्विन, अपना जो भी इनर वर्क करते हैं, मैं अपने को बोल रहा हूँ, I am just I am just talking to myself कि जब मैं, मैं अपना इनर वर्क करता हूँ, rather than manifesting a twin flame, मुझे अपना इनर वर्क इतना डीप करना है, अपने हार्ट को इतना ओपन करना है, इतना लव सेंटर्ड होना है अपने अंदर, दैट ये पूरी क्रिएशन ही मुझे एक्चुअली मेरा ट्विन फ्लेम लगे, ठीक है। मतलब everything right from the stranger that I see और the chair that I sit on और द ग्रास, जिस ग्रास पे मैं, सब कुछ मेरे को मेरा ट्विन फ्लेम में लगना चाहिए। तो मेरे को एक्चुअली अपने अवेयरनेस को उस लेवल पे अपना काम इनर वर्क करके लेके जाना है। सो आई होप आई होप मैं जस्ट, मेरा पर्पस सिर्फ यही था इस वीडियो को बनाने के लिए कि, अ, उस ego traps में फॉल मत करें, अपनी गति से सब होने दें। ट्विन फ्लेम भी आएगा तो अपनी गति से अपने हिसाब से आएगा। तो आई होप सो ये वीडियो देखने से आपको, अ, थोड़ा, अ, एक पर्सपेक्टिव मिला हो। मैंने सिर्फ अपना पर्सपेक्टिव प्रेजेंट किया है, बाकी आपकी चॉइस है। और आपको जो भी कमेंट्स, थॉट्स, रिफ्लेक्शंस हों वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। अ, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। God bless you, thank you.